अब आइए हम बात करते हैं बारह राशियों के बारे में कि आज की बारह राशियां क्या कहती हैं। कौन विदेश जाएगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, कौन मेडिकल के फील्ड में जाएगा, किसको राजनीति के क्षेत्र में जाना है, कौन विदेश जाएगा, सारी बातें हम आपको बताएंगे। और किस रंग के प्रयोग करने से भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आप अपार सफलता प्राप्त होगी और क्या सावधानी बरतें, क्या उपाय करें। आइए शुरुआत करते हैं मेष राशि से। तो जो मेष राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए सकारात्मक परिणाम लाने वाला होगा। जिस भी क्षेत्र में कार्य करेंगे उसमें आपको बड़ा लाभ होगा, आपके कार्य क्षेत्र में विस्तार होगा, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी। अगर किसी भी बात पर तू तू मैं मैं करने से बचें और किसी गलत तरीके से धन कमाने से बचें। अपना मन पॉजिटिव रखें, पॉजिटिव कार्य करें, आध्यात्मिक विकास होगा। मकान दुकान खरीदने का अगर सपना आपने सोच रखा है तो आपका सपना पूरा होगा। घर में किसी अतिथि का आगमन हो सकता है, नए तरह के गेस्ट आ सकते हैं, जिससे घर में खुशियों का माहौल रहेगा। आज आपके घर में खर्चे बढ़ सकते हैं, जिससे मन आपका चिंतित होगा। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, दाम्पत्य जीवन में सुधार होगा और बच्चों के मनोबल को बढ़ाने की जरूरत है। बच्चों बहुत अच्छा करेंगे, उनकी प्रगति से आपका मन प्रसन्न रहेगा। धन की स्थिति अच्छी होगी, व्यापारिक की स्थिति अच्छी होगी। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, अपने समय का सदुपयोग करें। उपाय क्या करना है, बंदरों को केला खिलावें, आपके लिए अच्छा रहेगा, या भुना हुआ चना और गुड़ दें बंदरों को। और शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है लाल, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं वृष राशि की। जो वृष राशि के जातक हैं, आज आपका दिन भाग दौड़ भरा रहने वाला हो सकता है। आपका मन व्यथित हो सकता है। काफी लंबे समय से व्यस्त रहेंगे, जिससे आपको थोड़ी सी हरारत हो सकती है। आप अपने व्यवसाय पर ध्यान दें, नहीं तो दिक्कत आएगी। और आज आपको अपने व्यवसाय पर करते हैं, जो योजनाएं बनाएंगे उस पर ध्यान दें तो गुणात्मक रूप से उसमें लाभ होगा, चतुर्दिक विकास होगा। अपने कार्यों को समय रहते पूरा कर लें, कोई चीज़ कल पर न टालें। परिवार में लोगों की आप कोई सुझाव देंगे तो अच्छा रहेगा। पारिवारिक दायित्व को पूर्ण करने में सफल रहेंगे। दाम्पत्य जीवन अच्छा रहेगा। पत्नी का सुख मिलेगा, पत्नी को नौकरी मिल सकती है। माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर के आपकी चिंता समाप्त होगी। कृषि भूमि खरीद सकते हैं। नई नौकरी मिलने की संभावना बन रही है। शेयर ट्रेडिंग से धन मिलने की संभावना बन रही है। विदेश जा सकते हैं। यदि होटल में, रियल एस्टेट में, प्रॉपर्टी में पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए फायदेमंद रहेगा। सावधानी क्या बरतते हैं, सोच समझ करके किसी कार्य को करने की जरूरत है। उपाय क्या करना है, गाय को गुड़ और रोटी खिलाना आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है सफेद और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब हम बात करते हैं मिथुन राशि की। जो मिथुन राशि के जातक हैं, आज का दिन आपके लिए काफी शानदार है। आय और व्यय में संतुलन बना करके चलें तो अच्छा रहेगा। पता चला खर्चा खूब कर रहे हैं, इनकम है नहीं, या इनकम है और खर्चा उससे ज़्यादा करें तो भी दिक्कत होती है। तो आपको अपने आय और व्यय पर सामंजस्य स्थापित करने की जरूरत है। लेकिन खर्च बढ़ने से आपके काफ़ी दिक्कत आएगा। अपने वाहनों के प्रयोग में सावधान रहिए, द्रुत गति की गाड़ी न चलावें। आज खोई हुई वस्तु आपको मिल सकती है, जो बहुत दिन से कोई घर में खो गई है, वस्तु नहीं मिल रही है, अचानक मिलने से आपका मन खुश रहेगा। परिवार के सदस्यों के साथ आपके संबंधों में सुधार होगा। अपने पुराने यादों को साझा करेंगे, घर में अच्छा रहेगा। आपके पुराने मित्र मिलेंगे, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, जीवन संगिनी का सहयोग मिलेगा और आपके रोग और शत्रु परास्त होंगे, विरोधी ध्वस्त होंगे। आज आपके परिवार में खुशखबरी मिल सकती है, कोई नया मेहमान आने की भी संभावना बन रही है। आपकी नौकरी में परिवर्तन का योग बन रहा है। तो इस तरीके से देखा जाता है आज का दिन आपके लिए काफ़ी बेहतर है। सावधानी क्या बरतनी है, अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। उपाय क्या करना है, भगवान श्री गणेश जी की आराधना करें और उनको दुर्वा अर्पित करें। शुभ अंक के साथ शुभ रंग है सी ग्रीन, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कर्क राशि की। जो कर्क राशि के जातक हैं, आज आपको अपने बीमारी को लेकर के डॉक्टर से आप परामर्श लें, उसको रोग और शत्रु को हल्के में न लें, कोई चीज़ कल पर न टालें, उसको तत्काल प्रभाव से उसकी इलाज करें। ससुराल पक्ष से आज आपकी कहासुनी हो सकती है, तो मध्यम मार्ग अपनावें। अपने संबंधों को कटुतापूर्ण व्यवहार न करें, अपने संबंधों को सुधार लें, आपके लिए अच्छा रहेगा। जीवन साथी के सहयोग से आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा, लेकिन आज आपसे नाराज़ हो सकते हैं लोग। आपका मित्र है, जीवन साथी है, परिवार के लोग आपसे नाराज़ हो सकते हैं। अपने काम को भाग्य के भरोसे न छोड़ें, मेहनत करिए, भाग्य आपके हिसाब से चलेगा। आपको कुछ समस्याओं का सामना भी करना पड़ सकता है। आपको किसी से धन उधार लेने से बचना, नहीं तो फिर पैसा कर्जा बढ़ जाएगा, दे नहीं सकते, इसलिए बचिए। आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, तनाव लेने से बचें। उपाय क्या करना है, ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करें और चंद्रमा को दूध से अर्घ दें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है सफेद, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं सिंह राशि की। जो सिंह राशि के जातक हैं, आज आपको ध्यान रखने के आलस्य का परित्याग करिए। प्रयासरत कार्यों में अपार सफलता मिलेगी। रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा, रोजी रोजगार से लाभ मिलेगा। कोई नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं, उसके लिए आज का दिन काफी अच्छा है। आय से ज़्यादा व्यय होने से थोड़ा मन चिंतित हो सकता है। अपने स्वास्थ्य पर विशेष ध्यान दें। करियर को लेकर के अपने पूरा करियर ओरिएंटेड होकर कार्य करिए, आपके लिए काफ़ी अच्छा। धन की स्थिति अच्छी होगी, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, एकेडमिक करियर शानदार होगा। सावधानी क्या बरतनी है, सकारात्मक सोच बनाए रखने की जरूरत है। उपाय क्या करना है, गरीबों की मदद करें, उनको भोजन करावें। और जो गर्मी का समय चल रहा है तो आप क्या करेंगे, घर के सामने दाना पानी रख दें ताकि अच्छा रहेगा। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है पिंक, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं कन्या राशि की। जो कन्या राशि वाले जातक हैं, आज आपकी सारी महत्वाकांक्षाएं पूर्ण होगी। नए प्रकार के कार्य करने का योग बन रहा है। आपके कर्म क्षेत्र में विस्तार होगा, माता पिता का सुख मिलेगा।
पारिवारिक स्थिति बहुत अच्छी होगी। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन खुश रहेगा। पारिवारिक सफलता मिलने से मन प्रसन्न रहेगा। व्यापार से लाभ मिलने का योग बन रहा है। आर्थिक स्थिति आपकी सशक्त होगी। पिता का सहयोग मिलेगा। पिता के सहयोग से आप काफी आगे बढ़ेंगे। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइन से धन मिलने की संभावना बन रही है और कई महत्वपूर्ण कार्य होगा। संतान का सुख मिलेगा। संततियां बहुत अच्छा करेंगी, उनसे मन आपका प्रफुल्लित रहेगा। सावधानी क्या बरतनी है, कर्जा लेने से बचना है। उपाय क्या करना है, अपने बहन को वस्त्र उपहार में दें, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है आठ, शुभ रंग है पीच कलर और लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं तुला राशि की। जो तुला राशि के जातक हैं, आज आपके मान सम्मान पद प्रतिष्ठा में बढ़ोतरी होगी। रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा। रोजगार से आज आपको लाभ मिलेगा। आयात निर्यात का प्रबल योग बन रहा है, उससे धन की स्थिति आपकी मजबूत होगी। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से आपका मन प्रफुल्लित रहेगा। माता पिता का सुख मिलेगा। माता की हेल्थ को लेकर के चिंता समाप्त होगी। भाइयों का सुख मिलेगा। पारिवारिक दायित्व को पूर्ण करने में सफल रहेंगे और कृषि योग्य भूमि खरीद सकते हैं। दूर देश की यात्रा हो सकती है। और आज आपको सावधानी क्या बरतनी है, अपनी सोच को पॉजिटिव रखने की जरूरत है। उपाय क्या करना है, चींटियों को आटा और चीनी खिलावें। शुभ अंक है तीन, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। जो वृश्चिक राशि के जातक हैं, आज आपको रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइन से धन लाभ प्राप्त होने का योग बन रहा है। दूर देश की यात्रा हो सकती है। परिवार में शुभ और मांगलिक कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। भाई बहन का सुख मिलेगा। नए तरह के कार्य कर सकते हैं और इंडस्ट्री इत्यादि लगाने का अवसर मिलेगा। खिलाड़ियों के लिए समय बहुत उत्तम है। आप विदेश जा सकते हैं। खेल के क्षेत्र में देश का नाम रोशन कर सकते हैं और आपका समय स्वर्णिम चल रहा है। आपको सरकारी नौकरी, उच्च पद प्राप्ति का योग बन रहा है। राजनीतिक महत्वाकांक्षा आपकी पूर्ण होगी और पिता से थोड़ा वैचारिक मतभेद हो सकता है। भाइयों से भी थोड़ा वैचारिक मतभेद होने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या व्रत नहीं है, कोई भी बड़ा कार्य न करें। अगर कुछ करते हैं तो बड़ों की राय लेके करें। उपाय क्या करना है, असहाय को भोजन दें। शुभ अंक छह, शुभ रंग है केसरिया, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं धनु राशि की। जो धनु राशि के जातक हैं, आज आपको अपने गुस्से पर नियंत्रण रखने की जरूरत है। संपादकीय कार्यों से आज आपको लाभ मिलेगा। लेखन कार्य से धन मिलेगा। देश विदेश की यात्रा होने का योग बन रहा है। कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। स्वास्थ्य को लेकर के थोड़ी चिंता हो सकती है, उसको लेकर अलर्ट रहें, सावधानी बरतें। पिता का सहयोग मिलेगा। प्रॉपर्टी इत्यादि खरीदने का अवसर मिलेगा। घर में नया मेहमान आ सकता है। आज समय आपका अनुकूल लिए हुए है और सावधानी क्या बरतनी है, स्वास्थ्य को लेकर के सचेत रहने की जरूरत है।
उपाय क्या करना है? असहाय की मदद करें, गरीबों के दिन दुखियों की मदद करना बहुत जरूरी है, आपके लिए अच्छा रहेगा। शुभ अंक है पाँच, शुभ रंग है नारंगी, लक मीटर है आठ। हरे कृष्ण। बात करते हैं मकर राशि की। जो मकर राशि के जातक हैं, आज आपको बहुत गुस्सा आ सकता है, तो गुस्से पर नियंत्रण करें और गुस्से में आके कोई निर्णय न तो आपका निर्णय खराब हो सकता है। नए व्यापार करने के अवसर मिलेंगे। शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। परिस्थितियां अनुकूल है। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से धन लाभ मिलेगा। जमीन एवं भूमि भवन खरीदने का अवसर मिलेगा। रोग एवं शत्रु परास्त होंगे। दूर देश की यात्रा होगी और कई महत्वपूर्ण कार्य एक बार होने से आपके लिए अच्छा रहेगा। पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी। माता जी के स्वास्थ्य को लेकर के चिंता समाप्त होगी और माता और पत्नी के संबंधों में सुधार होगा। सावधानी क्या बरतनी है? अत्यधिक व्यय करने से बचें। उपाय क्या करना है? आज आपको उपाय ये करना है कि पुस्तक दान करना और गरीबों को भोजन कराइए। शुभ अंक है चार, शुभ रंग है नीला, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। अब हम बात करते हैं कुंभ राशि की। जो कुंभ राशि के जातक हैं, आज आपके घर में शुभ और मांगलिक कार्य होने का योग बन रहा है। कई महत्वपूर्ण कार्य हो सकता है जिसकी बहुत दिन से चीर प्रतीक्षा है। भाई बहन के लिए बहुत अच्छा समय चल रहा है। रोजी रोजगार के क्षेत्र में किया गया प्रयास सार्थक होगा और नए तरह के रोजगार मिलने की संभावना बन रही है। दूर देश की यात्रा होने की भी संभावना बन रही है। परिवार में नया कार्य हो सकता है। मांगलिक कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। विद्यार्थियों के लिए, खिलाड़ियों के लिए समय उत्तम चल रहा है। किसी प्रकार का तनाव न लें। सावधानी क्या बरतनी है? जल्दबाजी में निर्णय लेने से बचें। उपाय क्या करना है? उपाय करना है कि काला कपड़ा दान करें। शुभ अंक है छः, शुभ रंग है हरा, लक मीटर है सात। हरे कृष्ण। बात करते हैं अंतिम राशि मीन की। जो मीन राशि के जातक हैं उनके लिए आज का दिन काफ़ी बेहतरीन है, लेकिन एक बात का ध्यान रखना है कि अपनी भावनाओं पर नियंत्रण रखें। भावेश में आके कोई कार्य न करें, भावनाओं में बह के कोई निर्णय न लें। विद्या और वाणी से धन लाभ का योग बन रहा है। माली हालत अच्छी होगी। रोग और शत्रु परास्त होंगे। माता पिता का सुख मिलेगा। धन लाभ होने का योग बन रहा है। कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन की स्थिति अच्छी होगी और पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी। रियल एस्टेट में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए अच्छा रहेगा। भूमि भवन से लाभ मिलेगा। सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट का आयात निर्यात करते हैं तो उससे आपको प्रचुर मात्रा में धन लाभ मिलने की संभावना बन रही है। सावधानी क्या बरतनी है? समय का सदुपयोग करें। उपाय क्या करना है? आम मंदिर में या पांच फल मंदिर में दान करें। शुभ अंक है नौ, शुभ रंग है गोल्डन कलर, लक मीटर है नौ। हरे कृष्ण। अब आइए हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज है पंद्रह जून दो हज़ार चौबीस। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय, आप खूब आगे बढ़े, प्रगति करें, आपका चतुर्दिक विकास हो। Happy birthday.
आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक खास तौर से छः आता है, तो खास तौर से छः, पंद्रह और चौबीस तिथि में जो जातक जन्म लेते हैं उनका मूलांक होता है छः। छः नंबर बड़ा महत्वपूर्ण है। इस तरह के लोग अपने जीवन में करिश्माई ढंग से आगे बढ़ते हैं और उनका व्यक्तित्व मैग्नेटिक होता है और वो देखने में बड़े गुड लुकिंग और स्मार्ट होते हैं। तो यह देखा जाए तो यह वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। माली हालत अच्छी होगी, सुधार होगा, परिवार में नए तरह के कार्य होंगे, कई महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों को लेके चलेंगे। दूसरी बात के ध्यान रखना है कि ये नया साल आपके लिए और पारिवारिक रिश्तों को मजबूत बनाने के लिए बेहतर सिद्ध होगा। आपको क्या करना है कि जो छोटी-छोटी बात को लेकर परेशान होते हो एकदम ना हो, प्लानिंग करके कार्य करें, क्योंकि आप बहुत जल्दी घबरा जाते हैं, तो ये सब नहीं करना आपको। और दूसरी बात के ध्यान रखना है कि जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून आपका प्रथम हाफ समय जो है पूरा गोल्डन है, इसका सदुपयोग करिए। एकेडमिक करियर अच्छा होगा, पारिवारिक स्थिति अच्छी होगी, माता-पिता का सुख मिलेगा, बच्चे, बच्चों का सुख मिलेगा। तो इस तरह देखा जाता है आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। जुलाई से लेकर के सितंबर तक का कालखंड आपके लिए थोड़ा उतार चढ़ाव का होगा। पुनः अक्टूबर से लेकर दिसंबर तक का कालखंड आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा। तो देखा जाता है कालखंड आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। सावधानी क्या बरतनी है, कोई भी महत्वपूर्ण कार्य किसी से शेयर न करें, जब तक कार्य हो न जाए तब तक आप किसी को कार्य न बताइए। उपाय क्या करना है, हनुमान जी की आराधना करिए और भगवान श्री गणेश को पंचमेवा का खीर अर्पित करिए। और क्या करिए कि आप दुर्वा भगवान श्री गणेश जी को अर्पित करें, आपके लिए अच्छा होगा। अब आइए हम बात करते हैं गुरु के नुस्खे की। गुरु के नुस्खे में आज हम आपको बताएंगे कि आज है दिन शनिवार। शनिवार का दिन बड़ा महत्वपूर्ण होता है, खास तौर से सूर्यपुत्र शनि के नाते इस दिन का नाम शनिवार पड़ा। शनिवार का दिन बहुत महत्वपूर्ण होता है। आज अगर व्यक्ति अच्छे से अपना ध्यान रखे, शनि की आराधना करे, अपने मन वाणी पर नियंत्रण रखे, किसी को आहत न करे, तो शनि उससे प्रसन्न हो जाता है। यदि किसी व्यक्ति कुंडली में शनि अच्छा हो तो व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी होता है, देखने में गुड लुकिंग, स्मार्ट, प्रॉस्पेरिटी से युक्त रहता है, व्यक्ति काफ़ी इंटेलिजेंट होता है। अगर वही शनि खराब है तो व्यक्ति को संकटों का सामना करना पड़ता है, दिक्कतों का सामना करना पड़ता है, प्रोफेशन में काफ़ी उतार चढ़ाव आता है और नए और पुराने कार्यों में काफ़ी अंतर आता है। तो आपको क्या करना है कि ये जो शनि की साढ़े साती है उसको ध्यान रखना है, नंबर एक। नंबर दो कि जिनकी शनि की साढ़े साती चल रही है, ढैया चल रहा है, महादशा अंतर्दशा चल रहा है, उनको तेज गति की गाड़ी नहीं चलानी है, शनि की जप करना है या हनुमान चालीसा का पाठ करना है, हनुमान जी की आराधना करेंगे तो शनि से आपको मुक्ति मिलेगी। तो देखा जाता है वर्ष आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा और ठीक रहेगा आपके लिए। तो आप ये सब करते हैं तो बहुत ही बढ़िया है। दूसरी बात का ध्यान रखना है कि जैसे सूर्य शनि या मंगल शनि या शनि राहु सातवें में बैठा है या दोनों की युति एक चार सात आठ बारह में, जिसके नाते मैट्रिमोनियल प्रॉब्लम हो रही है, तो आप दुर्गा सप्तशती के बत्तीस नामों का जप करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। अगर आप किसी बात को लेकर परेशान हैं तो आप क्या करें कि उस दिन, जिस दिन भी इस तरह की चीज़ें होती हैं, तो ख़ासतौर से दिन है शनिवार, तो शनिवार के दिन ध्यान रखेंगे कि आप गरीब आदमी हो, दीन दुखी, उसकी मदद जरूर करें, खाना खिलावें, गरीबों की मदद करें, तो आप देखेंगे कि आपके लिए काफ़ी लाभप्रद रहेगा। Bhagya Guru कार्यक्रम में बस आज इतना ही। फिर हम आपसे कल इसी में इसी वक्त मिलेंगे। तब तक के लिए आप मुझे दीजिए इजाज़त। आप देखते रहे न्यूज़ स्टेट उत्तर प्रदेश उत्तराखंड। नमस्कार।